International saving account opening करने की ये हमारी सेवन्थ वीडियो है। आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कैसे आप HSBC bank में अपना एक ऑनलाइन Savings Account कैसे घर बैठे ओपन कर सकते हैं, इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही साथ गाइस मैं आपको ये भी बताऊंगा कि HSBC bank में यदि आप अपना एक Savings Account opening कर रहे हैं तो ऐसे में आपके पास में क्या-क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए और क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आपको फॉलो करना होगा, तो सभी बातें यहाँ पर आपको बताई जाएगी। इसलिए आप सभी से सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखें और वीडियो के लास्ट में हम आपको एक बोनस टिप भी बताने वाले हैं यदि आप इस बैंक में अपना एक Savings Account opening करना चाहते हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं इस मोबाइल एप्लीकेशन को जो डाउनलोड किया गया पाँच लाख से भी अधिक लोगों ने डाउनलोड किया हुआ है। और साथ ही साथ गाइस इस मोबाइल एप्लीकेशन को जो रेटिंग मिली है फोर पॉइंट फाइव की रेटिंग मिली है, जो कि काफ़ी बढ़िया रेटिंग है। आप HSBC bank की मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल करके आप रिचार्ज कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट भेज सकते हैं, यूपीआई ट्रांजैक्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन, अ, लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो वो भी सुविधा का भी लाभ आप यहीं से कर सकते हैं। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको ऑनलाइन कार्ड, डेबिट कार्ड और अपने क्रेडिट कार्ड को कंट्रोल करने के लिए भी आप इसकी मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने अकाउंट को मैनेज करने के लिए भी इस बैंक अकाउंट की मोबाइल एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इतने सारे बेनिफिट का इस्तेमाल आप इसी की मोबाइल एप्लीकेशन की सहायता से कर सकते हैं। दोस्तों चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको HSBC bank में अपना Savings Account opening करना है। तो अकाउंट ओपनिंग करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और आपको एक न्यू टैब को ओपन कर लेना है। जैसे आप एक न्यू टैब को ओपन करेंगे, इसके बाद सर्च बॉक्स को ओपन करेंगे और गूगल पे सर्च करेंगे HSBC bank. जैसे आप इतना सर्च करते हैं तो आपके सामने HSBC bank की ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाती है। थोड़ा सा इस तरीके से पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे बताइए कि ये जो बैंक है Hong Kong and Shanghai banking corporation limited, तो इस बैंक जो है हांगकांग लिमिटेड बैंक है। साथ ही साथ गाइस इस बैंक के जान लेते हैं कि कौन कंट्री ओन करता है। तो Shanghai bank corporation limited the founding members of the HSBC group which was the an established in Hong Kong and Shanghai in eighteen sixty five. HSBC China को incorporate the process mainland offers in the parent. तो यहाँ पे बताइए कि HSBC group इस बैंक को ऑपरेट करती है जो कि अठारह सौ पैंसठ में लॉन्च की गई थी। साथ ही साथ ये थोड़ा सा इस तरीके से पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इंडिया में भी इस बैंक की कुछ ब्रांचेज है जहाँ से आप अपना एक ऑनलाइन Savings Account opening कर सकते हैं। वहाँ पे जाके अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट करके तो वहाँ से अब आप ईजिली अकाउंट को ओपनिंग कर सकते हैं। तो थोड़ा सा विकीपीडिया के अनुसार यदि बात की जाए तो HSBC holding PLC एक मल्टीनेशनल यूनिवर्सल बैंक है, फाइनेंशियल सर्विस आपको प्रोवाइड करता है और ये आपको यूरोप का सबसे लार्जेस्ट बैंक देखने को मिल जाता है। इस बैंक के हेडक्वार्टर आपको कनाडा, लंदन, इंग्लैंड, यूके इत्यादि में देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है HSBC इंडिया में यदि बात की जाए तो यहाँ पे आपको इंडिया के अंदर मुंबई में इसकी हेडक्वार्टर देखने को मिल जाती है। नंबर ऑफ एम्प्लॉय की बात की जाए तो यहाँ पे छत्तीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग इस बैंक में इंडिया में अभी काम कर रहे हैं। यदि आप अपना Savings Account Opening करना चाहते हैं तो अकाउंट ओपनिंग करने के लिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे आप वेबसाइट को ओपन करेंगे तो वेबसाइट का होम पेज आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको mutual funds, platinum debit card और भी कई सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिनका इस्तेमाल आप यहीं से कर सकते हैं। तो गाइज़ अभी हम बात करने वाले थे करने वाले हैं एक Savings Account के बारे में। तो अकाउंट ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट मेन्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आप इसी बटन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप थ्री डॉट मेन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद बैंकिंग सेक्शन पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से पेज को स्क्रॉल डाउन कर लेना है। तो यहाँ पे आपको Savings Account करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो जस्ट आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Savings Account देखने को मिल जाता है। We keep your saving secure and helping them grow. तो यहाँ से आप अपना एक Savings Account Opening कर सकते हैं। बाकी आपको Savings Account क्यों चुनना चाहिए इस बैंक का, तो ये यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे बताया कि you can automatically transfer extra savings from your the saving accounts to a fixed deposit through standing instructions enable your the higher interest. तो यहाँ पे बताइए कि आपको यदि इस बैंक में यदि आप अपना अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको ऑटोमेटिक एक्स्ट्रा ट्रांसफ़र करने की सुविधा देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको हाईएस्ट इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बताइए कि यहाँ पे आप इजी फास्ट प्रोसेस के माध्यम से आप कार्ड टू कार्ड पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं वीज़ा मनी ट्रांसफ़र सर्विस के माध्यम से। Keep a track of your account with free monthly e statement. You can receive email every month और your interest banking message inbox as well your personal emails address. Provide your personal email ID is registered with the bank, informative you the email statement is ready. तो यहाँ पे बताइए कि आपको ईमेल स्टेटमेंट की सुविधा देखने को मिल जाती है, जो कि of course free of cost देखने को मिल जाती है। इसमें आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता। आप अपने ईमेल को ओपन करेंगे इनबॉक्स में तो वहाँ पे आप रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर अपना स्टेटमेंट पा सकते हैं। You can also collect your monthly paper statement from your branch of account by visiting your branch of account in the person to collect the same. तो यहाँ पे बताइए कि यदि आप मंथली स्टेटमेंट पेपर में लेना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी ब्रांच में जाएंगे और वहाँ से आप इजीली इसे ले सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे monthly statement will not be available for the collection in the branch for the preceding month. तो यहाँ पे बताइए कि आप कैसे लेंगे, तो वहाँ पे आपको स्टेटमेंट के लिए आप एक एप्लीकेशन फॉर्म देंगे और जितने टाइम के लिए लेना चाहते हो तो उसको आपको वहाँ पे एंटर करना होगा। यहाँ पे आपको पर्सनलाइज चेकबुक की सुविधा भी देखने को मिल जाती है। यदि आप चेकबुक वगैरह लेना चाहते हैं तो चेकबुक की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आप मैनेज ट्रांजैक्शन कर सकते हैं your saving account में, जैसे बिल पेमेंट वगैरह करने के लिए और भी कई सारे कामों के लिए HSBC personal internet banking का इस्तेमाल कर सकते हैं। इंटरेस्ट रेट की बात की जाए तो N R I N R O registration saving account में आपको टू परसेंट का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है।
और यहाँ पे बैलेंस बताएगी दस करोड़ से यदि अबो है तो ऐसे में आपको two point five zero percent का यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देखने को मिल जाता है। अकाउंट को आपको कैसे ओपन करना है तो अकाउंट को आप ब्रांच में जाकर ओपन कर सकते हैं या फिर आप फ़ोन कॉल के माध्यम से भी आप इस बैंक में अपना Savings Account Opening कर सकते हैं, जिसके बारे में हम आपको नीचे थोड़ा सा जानकारी देंगे। पहले हम इस अकाउंट के बेनिफिट फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे आपको एटीएम कार्ड और इंटरनेशनल डेबिट कार्ड की सुविधा देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको स्टेटमेंट दे, आप स्टेटमेंट कर सकते हैं, विड्रॉल, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, डिपॉजिट चेक्स और कैश कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं बैंक स्टेटमेंट के लिए, चेकबुक और मिनी स्टेटमेंट के लिए भी आप ब्रांचेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। और HSBC debit card आपको इंटरनेशनल वैलिड देखने को मिलता है। आप यदि ट्रैवल वगैरह करते हैं अब्रोड में तो वहाँ पे आप एटीएम कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके। और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे लिमिट भी बताई हुई है कि एक लाख रुपए तक की यहाँ पे आपको पर डे लिमिट देखने को मिल जाती है। फ्री यहाँ पे पासबुक की सुविधा देखने को मिलती है। पासबुक यदि आप लेना चाहते हैं, बहुत सारे लोगों को होता है कि हमने अपना अकाउंट ओपन करवा लिया तो हमें पासबुक कहाँ से मिलेगी, तो पासबुक आप कलेक्ट कर सकते हैं अपने नज़दीकी ब्रांच से और वहीं से आप इसके मंथली ट्रांजैक्शन वगैरह को भी वहीं से अपडेट करवा सकते हैं कोई भी दिक्कत आने पर। तो गाइज़ यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको एवरेज मंथली बैलेंस है जो आपको पंद्रह हज़ार रुपये इस बैंक अकाउंट में रखने होंगे, मतलब कि एक लाख पचास हज़ार रुपये समथिंग है गाइज यहाँ पे, सॉरी एक लाख पचास हज़ार रुपये आपको करंट अकाउंट या फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट में रख सकते हैं। Hold your corporate salary account under the corporate employee program C E F with the monthly salary credit in the account. तो यहाँ पे बताइए कॉर्पोरेट सैलरी अकाउंट यदि आप ओपन करना चाहते हैं तो कॉर्पोरेट एम्प्लॉय प्रोग्राम के अंतर्गत अपना Savings Account Opening करवा सकते हैं। और यहाँ पे mortgage relationship H B C bank relay monthly installment E M I being debited from the account towards the mortgage loan repayment with HSBC। तो यहाँ पे बताइए कि यदि आप ऑनलाइन लोन वगैरह लेते हैं इस बैंक से तो आपकी ई एम आई इस बैंक से आप कटवा सकते हैं। सीनियर सिटीज़न यदि आप है तो आपको यहाँ पे दस हज़ार रुपये मेंटेन करने की आवश्यकता होगी। और थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे कुछ इसकी मल्टीनेशनल अकाउंट होने वाला है, तो आप अदर सिटीज़ में भी आप इस बैंक अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में जा रहे हैं तो वहाँ पर आप इसके एटीएम का इस्तेमाल करके आसानी से इस बैंक अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल भी बताया गया है। थोड़ा सा गाइस मैं आपको apply for a HSBC saving account तो इसके बारे में भी बात करने वाले हैं अभी। थोड़ा सा अभी इसके कुछ फीस एंड चार्जेस वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ अन्य यहाँ पे अकाउंट देखने को मिलते हैं। डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं। यदि आप इस बैंक में अपना Savings Account Opening करना चाहते हो तो आपके पास में क्या क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो गाइज़ यदि आप ब्रांच से अपना Savings Account Opening करने करना सोच रहे हैं तो ऐसे में आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म ब्रांच से दिया जाएगा, तो आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म को एंटर करना होगा।
आपके पास में आधार कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी होना चाहिए, पैन कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी होना चाहिए, आपके पास में दो फ़ोटोग्राफ होना चाहिए। तो इन डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से आप आसानी से अपना Savings Account Opening कर सकते हैं। तो यहीं पे आपको इन डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया गया ऑफिशियल साइट पे भी, जैसे proof of individual identity proof के लिए आप passport, election voter ID card, driving licence, Aadhaar card, NREGA job card का इस्तेमाल कर सकते हैं। और वहीं आप यदि एड्रेस प्रूफ के बारे में बात की जाए तो आप passport, voter ID card, permanent driving licence, ration card, आप बिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, electricity bill, gas bill, property tax bill और इसके अलावा domestic certificate with address issue by the municipal corporation, in document का इस्तेमाल कर सकते हैं, आधार कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ आपको डेबिट कार्ड के अंडरटेकिंग डिक्लेरेशन देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे बताया गया कि जो आपका डेबिट कार्ड होगा फेमा गाइडलाइन को आपको यहाँ पे फॉलो करना होगा, जिसके बारे में यहाँ पे रेगुलेटिंग एक्ट बताया गया है, जिसमें आपको इसकी गाइडलाइन को फॉलो करना होगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा फेमा गाइडलाइन को भी आपको यहाँ पे फॉलो करना होगा। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे आपको HSBC Bank के डेबिट कार्ड का चार्ज भी बताया गया है कि एनुअली आपको एक सौ पचास रुपये प्लस टैक्सेस आपको यहाँ पे चार्ज देना होगा यदि आप इस बैंक में अपना Savings Account Opening करते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस, मैंने आपको सभी चीज़ें बता दी कि जैसे कि अकाउंट में क्या क्या बेनिफिट फीचर देखने को मिलेंगे, डॉक्यूमेंट क्या लगने वाले हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या लगने वाला है। तो अब बात कर लेते हैं अकाउंट को आखिरकार ओपन कैसे करना है। तो अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे अप्लाई नाउ बटन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप अप्लाई नाउ बटन पर क्लिक करेंगे सीधे आप इस तरीके से रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट स्पेस देखने को मिलता है, जस्ट आप इस बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको with India toll free number देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दो टोल फ्री नंबर हैं, इन टोल फ्री नंबर पर आप कॉल करेंगे और आपको बताना होगा कि आप अपना एक Savings Account Opening करना चाहते हैं। तो इसके बाद वो आपको कंप्लीट जानकारी दे देंगे कि कैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। इसके साथ ही आप ईमेल करके भी आप अपना Savings Account Open कर सकते हैं। तो इसके लिए आप इसकी बैंक की आप ईमेल आईडी पर मेल करेंगे कि आपका अपना Savings Account Opening करना चाहते हैं, तो इसके बाद भी आपका अकाउंट ओपनिंग कर दिया जाता है। यदि गाइज आप ब्रांच से Savings Account Opening करना चाहते हैं तो ऐसे में आप ऑनलाइन ही इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, अकाउंट ओपनिंग फॉर्म। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक फॉर्म देखने को मिल जाएगा HSBC Bank का। तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म में मांगी गई सभी जानकारी, जैसे कि आपका नाम हो गया, लास्ट नेम हो गया और साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ हो गया और यहाँ पे passport number, expiry date, country relation और यहाँ पे गाइस छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो कि एक बैंक अकाउंट में को ओपनिंग करने के लिए लगती है। तो वो सभी डिटेल को आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे आप इन सभी एप्लीकेशन फॉर्म में मांगी गई जानकारी को जैसे आप एंटर कर देंगे, इसके बाद गाइस आपको अपना एक आधार कार्ड की अटेस्टेड करनी होगी, यहाँ पे फोटोकॉपी, पैन कार्ड की एक फ़ोटोकॉपी यहाँ पे अटेस्टेड करनी होगी, अपने दो फोटोग्राफ यहाँ पे अटेस्टेड करने होंगे और सभी को आपको सिग्नेचर से वेरीफाई करना होगा। और इसके बाद अपने नज़दीकी ब्रांच में जमा करके इस बैंक में अपना Savings Account Opening कर सकते हैं और इसके बेहतरीन बैंकिंग सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। जैसे आपका Bank Account Opening हो जाता है तो इसके बाद ये आप अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और HSBC Bank की मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope guys आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहती है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.